सबसे पहले पता रहना चाहिए कि जहांसे गाइडेंस ले रहे हो सच में उनको कुछ सालों का कुछ चीज़े पता है कि नहीं पता है उन्होंने कुछ चीज़े की एक निई तो ही प्रौपर तरीकिया से बता पाएंगे सब्सक्राइब अगर आपको करना है तो उसके बारे में अभी से क्या तैयारी करनी है वेकेशन के टाइम कौन से को जो आइन करना चाहिए और एक कोर्स है जो आपको जरूर बोला जा रहा है मुझे फिक्स पता है, मैं भी नहीं बताऊंगा, प्लीज वो दूसरे वीडियों बताऊं, कौन सा कोर्स, पर मैं सजेशन देना चाहता हूँ, उस कोर्स के बारे हैं, अभी कुछ नहीं बोलूगा, मेरे बोलने के बाद ही कोई कोर्स जॉइन करना, प्लीज अगर रिक्वेस् बनाता है, और किसके लिए नुकसान करता है, वो चीजे भी मैं आपको बताने वाला है, और उससे रिलेटेट भी एक पर्फेक्ट वीडियो आप सभी को आने वाला है, वेट करना उस वीडियो का, प्लीज कॉमेंट करना कि एकर वैसा वीडियो चाहिए, कि बेस्ट ओफ आ जाएगा, और पूरा डीटेल में बताएंगे हम कमबाइन रूल के बारे में, जिससे आपको समझ में आएगा, जो आपके डर था, वो उसका गड़वर होने का डर था, वो आज क्लियर हो जाएगा, तो चलो, सबसे पहली बात, मैं आप सभी को एक चीज बता देना चाहता ह कि जो हमारा बोर्ड होता है, हमारा बोर्ड कभी ये नहीं चाहता कि हम किसी भी स्टूड़न को जबरजस्ती फेल करें, या स्कूल भी नहीं चाहता, स्कूल बिलकुल नहीं चाहता, इवन जब स्टेट का रिजल्ट निकलता, तो स्टेट स्टेट के बिज़ने कॉम्पिड तो देखो सबसे बहले, आप सभी को बताए कि 100 में से, 100 में से अगर 35 मार्क्स नहीं है, तो बंदा क्या है, फेल है, उसमें फेल का ठप पलत जाएगा, कि अगर 35 मार्क्स नहीं है, तो मुझे मैं आप सभी से पुछना चाता हूँ, यहां देखो, हिंदी, माराटी, इंग्ली माराटी में पास हैं, इंग्लिश हो पास हैं, पर इसमें फेल हैं, तो वो 10th में गए हो, नहीं, नहीं गए हो, क्योंकि यही तो कम्बाइन रूल फायदा देता है, कम्बाइन रूल यह कहता है, कि अगर आपका, उसने दो ग्रूप बना के रखा हुआ है, हिंदी, माराटी एन English तीनों को मिलाके अगर आपका 105 हो रहा है तो समलो आप पास हो पर तीनों सब्जेक में जिसको आपको एड करना है एड करना है अटलीस 25 मार्क्स होना चाहिए अगर 25 मार्क्स नहीं है तो आपको एड नहीं किया जाए तो अगर मैं इसको प्लस करता हूं देखो यहां यह हो गया 5, 4, 4, 8, 9, 10, यह हो गया हमारा 105, 105 मतलब यह बंदा क्या है, 25 हो गया, तो भी अगर मैं प्लस करो, 5, 4, 4, 8, 9, 10, वही हो रहा है, यह क्या बंदा पास है, नहीं पास है, क्योंकि आपके सब्जेक्ट के अंदर कितने मार्क्स चाहिए, 25 मार्क्स चाहिए, तो ही कम्बाइन रूल के तूर उसको एड किया जाता है, लिटो एड नहीं किया यह दिमांग फिट करो, यह बहुत कम लोग आपको बताएंगे, अब चलते आगे, साइंस और मैट, साइंस और मैट में, आप सभी को पहले बता देता है, 25 मार्क्स तो चाहिए, एड होने के लिए कम्बाइन रूल के तूर, बट आपको दोनों को, यह दूसरा ग्रूप है साइंस और मैट का ग्रूप है, साइंस और मैट की ग्रूप को आड करके, आप सभी को कितने मार्क्स चाहिए, 70 मार्क्स चाहिए, तो अगर आपको मैट में, साइंस में, दूसरे अकॉर्डिंग देखे तो फेल है, बट कम्बाइन रूल के अकॉर्डिंग देखे तो 55, 10, 45 25617 यह बंदा पाट है कि यहां भी पास इसमें भी पास है इसमें 25 मिला था फिर भी पास पर अगर यहीं यहीं मालूं यह 20 हो जाए और यह 50 हो जाए तो भी फेलन क्योंकि at least कितने मार्क चाहिए 25 मार्क चाहिए तो ही वह एड होगा नहीं तो नहीं होगा तो यह सब्जेक्ट रहते ही है पॉलेटिकल साइंस होता है हिस्ट्री होता है देन जोग्रफी होता है तो इसलिए उसके लिए कोई कंबाइन रूल नहीं लाए तो आप पास हो तो भाई यह है पूरा डीटेल में कंबाइन रूल किसके लिए 10 चाहिए प्रदीवगीरी अपडेट इस चैनल बनाया हुआ है तो प्लीज इन सभी चैनल जो डिस्क्रिप्शन में दिया है उन्हों सभी को सब्स्राइब करके पना सपोर्ट और प्यार बल रहा है मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्यों सो मस्च गाईस जैहिंद दोस्तों